आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर देखें हम यूनिप्लाई के लिए क्या कर सकते हैं। अभी क्या यहां पर इसकी अच्छी बाय बन रही है वैल्यू बाय फंडामेंटल बेसिस पर, या फिर टेक्निकल ब्रेकआउट देने के बाद इसकी लेवल कहां तक जा सकता है आगे, ये सब हम इसका विश्लेषण करेंगे दोनों तरह नजरियों से, Fundamental Analysis भी और टेक्निकल Analysis भी इस वीडियो में। आइए चलकर शुरू करते हैं पहले यूनिप्लाई से। यूनिप्लाई के बारे में थोड़ा बिजनेस मॉडल को समझ लें और उसका Fundamental Analysis करते हैं। तो अगर सबसे पहले देखें, आज इसका प्राइस जो एनएसई पर बंद हुआ है पांच रुपए पचास पैसे के आसपास चढ़कर बंद हुआ है, एक प्रतिशत चढ़ा है करीब करीब। और वहीं देखिए अगर इसकी 52 वीक रेंज जो है वो तीन रुपए सत्तर पैसे से फिफ्टी नाइन रुपीज की है, तो लोअर रेंज की तरफ ज्यादा अग्रिम है ये अभी के हिसाब से, तो काफी प्रेशर है इसके ऊपर नीचे की तरफ से। अब अगर यहाँ पर देखें इसकी मार्केट कैपिटल बहुत एक्सट्रीम स्मॉल कैप कंपनी है, केवल 92 करोड़ की कंपनी है और इसका डिविडेंड भी दे रहे हैं, ये अच्छी बात है। 12% का डिविडेंड दिया है, जो कि यील्ड काफी कम रहेगी क्योंकि दो रुपए का शेयर है तो, और आपका share market में भी पांच रुपए के आसपास चल रहा है, तो 4% की डिविडेंड है। डिविडेंड की दृष्टि से भी ठीक ठाक है, कोई बुरा नहीं है अगर हम बात करें। प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत खराब है इंडस्ट्री के कंपैरिजन में, इनको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, यहाँ पे अपने बिजनेस मॉडल को थोड़ा सा ऑल्टर करना पड़ेगा। इनके जो रिजल्ट है हमारे पास बहुत पुराने अवेलेबल हैं, सितंबर तक के अवेलेबल है, उसके बाद हमारे पास कोई रिजल्ट नहीं है। तो उसके बेसिस पर अगर देखा जाए तो सेल्स कोई ज्यादा अच्छी नहीं है और एक्सपेंडिचर उनके ज्यादा हैं। एक खबर जो आपके पास देखनी होगी कि इनका इंटरेस्ट का एक्सपेंस है वो काफी ज्यादा है। अगर ऑपरेशन से उनके 4000 के आसपास, 4 करोड़ के आसपास बन रहा है और उसमें से 8 करोड़ उनको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, तो ये अच्छी बात नहीं हो सकती है इस कंपनी के लिए। तो डेप्ट को डेफिनेटली उनको रिड्यूस करना पड़ेगा। अगर प्रमोटर की स्टेक होल्डर देखा जाए तो 19% है केवल और उसमें से 63% प्लेज्ड है, इसका मतलब ज्यादा प्रेशर है उनके पास, डेप्ट ज्यादा है उनका, इसलिए उनको ये करना पड़ रहा है। एफआईआई की होल्डिंग करीब 6% के आसपास है, डीआई की होल्डिंग करीब 32%, अदर्स आप और हम जैसे लोग 41% की होल्डिंग है। यहाँ पर हो सकता है कुछ लोग प्रमोटर की बजाय उन्होंने अपने आप को अदर्स डिक्लेयर किया हुआ है, बड़े लोगों ने। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। Please consult your financial advisor before investing and trading. अब हमारे कुछ दर्शकों ने हमसे रिक्वेस्ट की है कि सर आप हमको टेक्निकल Analysis सिखाइए थोड़ा, तो उनकी रिक्वेस्ट के बेसिस पर हमने एक वर्कशॉप अरेंज किया इस वीकेंड 15 और 16, आप दोनों में से एक दिन ज्वाइन कर सकते हैं। फीस रहेगी 4999, टाइम है 2 बजे दोनों दिन के लिए। और इसके साथ में आपको एक हफ्ते का इंट्राडे पेड सर्विस हमारा फ्री मिलेगा, जिसके हम लोग रेगुलर वीडियो अपलोड करते हैं। जून के महीने में हमने वो फ्री रखा था, पर अब जुलाई ऑनवर्ड हमने उसको पेड सर्विस कर दिया है। अगर आपको सर्विस चाहिए तो please contact us, we can collect and give back you the information.
अगर हम आगे बात करें इसके रेफरेंस में कि आगे क्या काम हो सकता है यहाँ पर इस स्टॉक के आगे चलने के लिए, तो अगर आप ये सर्विस में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज हमारे एसोसिएट भावना धीर को मेल डालिए। उनका ईमेल आईडी है Bhavna B H A V N A Dheer D H double E R number seven at the rate Gmail dot com. और इस पेड सर्विस के साथ में आपको हम हैंड, हमारी टीम हैंड होल्ड कर कर आपको ट्रेडिंग भी कराएगी और उम्मीद यह है कि आपका प्रॉफिट इससे ज्यादा रहेगा। जैसे आज ही हमारा प्रॉफिट तीन लॉट में फाइव थाउजेंड से अबव है। अब हम अगर टेक्निकल लेवल पर इसका एनालिसिस करें तो चलकर देखते हैं क्या इसकी संभावनाएं बन सकती हैं यूनिप्लाई के लिए और हम क्या कर सकते हैं इस स्टॉक में आगे अपना क्या रूप हो सकता है इस स्टॉक के बढ़ने के लिए। तो हम इसकी वेबसाइट को चलकर देखते हैं। तो सबसे पहले अगर इसकी वेबसाइट को देखें तो इनका, इन्होंने बिजनेस मॉडल थोड़ा डाइवर्सिफाई किया है। अपना एडहेसिव प्रोडक्ट उन्होंने ऐड किया है, रेडीमेड फर्नीचर उन्होंने ऐड किया है और इनफैक्ट उन्होंने अपना डोर्स वगैरह भी इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। जहां पर पहले ये सिर्फ प्लाईबोर्ड देते थे, अभी काफी ज्यादा वाइड वैरायटी उन्होंने अरेंज की है। तो उसके चलते हुए थोड़ा सा मॉडल इंप्रूव हो रहा है, आगे हो सकता है आउटलुक अच्छा बने। तो अलग-अलग पैटर्न के लिए, अलग-अलग घरों के लिए एक्सटीरियर या इंटीरियर आपको जो टेक्नोलॉजी चाहिए वो सब पूरा पूरा प्रोवाइड करेंगे इनके रेफरेंस में। तो अच्छा मॉडल है। अगर आपको देखेंगे तो ऑफिसेज डिजाइन करते हैं, घर डिजाइन करते हैं, घर में रेडीमेड फर्नीचर को प्रोवाइड करते हैं, तो काफी अच्छा व्यू बनता है इनके अगर आप लीड से हेल्प करके अपना घर को डेकोरेट करेंगे। जैसे हमने बताया प्लाईबोर्ड देते हैं, प्लाईवुड देते हैं, डोर्स बनाते हैं, इंटीरियर कराते हैं और फ्लोरिंग कराते हैं, डेकोरेटिव विनर्स कराते हैं और आपको जैसे बताया लेमिनेशन कराते हैं घरों के फ्लोर के ऊपर और साथ में एडहेसिव भी प्रोवाइड करते हैं। तो काफी अच्छा वाइड स्प्रेड पोर्टफोलियो फर्नीचर जैसा आपको बताया वो सब करते हैं। तो इस सब के चलते हुए थोड़ा सा अच्छा आउटलुक है आगे का, क्योंकि बिजनेस डाइवर्सिफाई किया है तो हो सकता है आगे थोड़ा एडवांटेज मिले इन लोगों को। अब जरा हम अगर लॉन्ग टर्म चार्ट देखें तो हमने वीकली चार्ट खोला है आपके लिए और यहाँ पर हमने एक डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल देखा है, जो क्योंकि कंटिन्यूअसली डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल करेगा तो वो नेगेटिव हो जाएगा, ऐसा प्राइस नहीं होता है। तो कहीं पे तो उसको ब्रेकआउट करना है। अब ये लग रहा है कि ब्रेकआउट जोन है और जहां पर ये चैनल खत्म हुआ है वहां से इसकी वॉल्यूम भी बढ़ गया है। आप इस बात को नोटिस कीजिए, देखिए ये चैनल यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली खत्म हुआ है और यहाँ खत्म होते के साथ ही टेक्निकल लेवल पर भी देखा जाए तो यहाँ से वॉल्यूम बढ़ना शुरू हो गया है। तो ये अच्छा साइन है स्टॉक के लिए, आगे हो सकता है यहाँ पे बेस बनाकर इसको आगे बढ़ने की तैयारी करें। अगर हम और दूसरे पैरामीटर पर देखें तो पहले हम निफ्टी के कारोबार देख लेते हैं। निफ्टी का कारोबार हमारे मुताबिक हुआ आज। आज हमने निफ्टी को शॉर्ट किया था साढ़े बारह बजे के आसपास और हमारा टारगेट टू अचीव हो गया था, जिससे हमें पांच हजार प्लस का प्रॉफिट मिला है। उसका वीडियो हमने अभी थोड़ी देर पहले लोड किया है, आप देख सकते हैं चाहे तो। और ये पेड सर्विस है, आपको चाहिए तो हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, हमें, हमें मेल डाल दीजिए, हम आपको पूरे मंथ की पेड सर्विस का भी डिटेल भेज सकते हैं।
अब अगर हम निफ्टी का हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट निकालें तो देखिए इसका जो रिट्रेसमेंट बनेगा वो करीब करीब यहाँ पर आके बनेगा। जो हाई लेवल बनाया है इसने 32 के आसपास बनाया है और जो लेवल बना है लो वो करीब करीब आपका तीन रुपए के आसपास बना है। तो जो पहला टारगेट रहेगा इसका यूनिप्लाई का, वो टारगेट रहेगा पंद्रह रुपए के आसपास। यहाँ पर सबसे पहला टारगेट हम देख रहे हैं इसका, जब इसने टेक्निकल ब्रेकआउट दिया तो पंद्रह रुपए का एक टेक्निकल टारगेट लग रहा है। अब हम कुछ स्टडीज लगाकर इसको सीखने की कोशिश करेंगे कि क्या संभावनाएं हो सकती हैं, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड टाइम होता है वीडियो बनाने के लिए, हम सारी स्टडीज तो नहीं बता सकते हैं, ये हम वर्कशॉप में दिखाएंगे, पर कुछ कॉमन स्टडीज जो हम लोग यूज करते हैं वो आपको दिखा देते हैं। सुपर ट्रेंड एक इंडिकेटर होता है जिससे आपको पता लगता है अभी नियर टर्म ट्रेंड कैसा चल रहा है। तो सुपर ट्रेंड की बेसिस पर जब इसने छह रुपए पैंतालीस पैसे को क्रॉस किया तो नीचे जाने लगा, उसने नीचे का ट्रेंड बता दिया है। पर अगर जैसे ही ये छह रुपए सत्ताईस पैसे को ऊपर जाएगा तो यहाँ से हो सकता है इसका बाउंस बैक बहुत अच्छा जाए और ऊपर जाने की तैयारी हो जाए इसकी। तो ये अच्छा इंडिकेटर आप चाहे तो यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हम आपका स्वागत करते हैं। Please subscribe to the channel ताकि आपको लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन मिल सके। जैसे हमने आज बताया how did we earn 5893 rupees, तो ये आप सारी डिटेल हमने बताई हुई है, क्या हमने किया, कितने टाइम पे किया और कल के लिए भी क्या तैयारी रहेगी, हमने वो सब किया है इसमें। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो please feel free to ask question in comment box. यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो भी मिलते हैं। अब अगर हम चलकर और स्टडीज में ऐड करें तो एक और इंडिकेटर होता है पैराबोलिक सार्क। अगर आपने यूज किया है बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम आपको बता देते हैं, बहुत ईजी है यूज करना। अगर आप पैराबोलिक सार्क सर्च करेंगे तो हम जीरोधा प्लेटफॉर्म यूज करते हैं, काफी अच्छा इन्होंने बताया हुआ है। तो देखिए जहां आपका सुपर ट्रेंड इंडिकेटर अभी भी सेल बता रहा है, पर अगर आप पैराबोलिक सार्क देखें जो क्विक रेजोल्यूशन करके बताता है, उसने उसको बोला है कि अगर ये 521 का लो मेंटेन कर सकता है तो ये अप ट्रेंड में है ऑलरेडी पिछले चार दिनों से। तो उस हिसाब से अच्छा काम हो सकता है इस स्टॉक में आगे अगर आप काम करना चाहें। अब अगर हम 15 मिनट का चार्ट देखें तो देखिए 15 मिनट के चार्ट की बेसिस पर इसका लो जो बना है वो 545 बना है और हाई जो बना है 560 बना है। एवरेज आपको आराम से खरीदने को मिल सकता है अगर आप खरीदना चाहते हैं इसको। हम बताएंगे किस लेवल पर आपको खरीदना है अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो। अब हम बात करेंगे किस लेवल पर आपको खरीदना होता है। जैसे हम लॉन्ग टर्म की बात करें, हमारा टारगेट जो हमने बताया है वो करीब पंद्रह रुपए के आसपास है लॉन्ग टर्म का। उसको करीब करीब 18 महीने लग सकते हैं लॉन्ग टर्म टारगेट देने के लिए। इसको आपको तीन डिफरेंट लेवल पर खरीदना है। जो पहला लेवल रहेगा वो रहेगा पांच रुपए पच्चीस पैसे का, दूसरा लेवल चार रुपए अस्सी पैसे का और तीसरा लेवल चार रुपए बीस पैसे का। I repeat in English, you have to buy in three different lots. You may not get all the lots but make sure you have the money with you. First lot you need to buy at 525, second one at 480, and the last one is at four hundred four rupees and 20 paisa. The target for this one is going to be 15 rupees for a duration of 18 months. अगर कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में डालिए, हम आपके बहुत कृतज्ञ हैं। आपने जितना हमें प्रेम और स्नेह दिखाया है प्लीज उसको कंटिन्यू रखिए और अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद।